हेलो दोस्तों, मैं मनीष आपका स्वागत करता हूँ ड्राइंग विद मनीष पर। और आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ आपको इस ड्राइंग के बारे में, जो बिल्कुल न्यू लर्नर हैं, बिल्कुल बिगिनर्स हैं, उनके लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट यह वीडियो होने वाली है। यह सेशन ऐसा होने वाला है, मैं इसमें छोटी छोटी चीज़ें बड़ी बारीकी से आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। और जिनको ड्राइंग आती है उनको भी काफ़ी चीज़ें इसमें पता चलेगा। अब ज़्यादा देरी न करते हुए मैं स्टार्ट करता हूँ। अब आपको समझने में ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि अब आप जो समझ रहे हैं, जो ये पैनल है वो है 190 सेंटीमीटर का, फुल एच डी डिस्प्ले यहाँ पे आपको मिलेगी। और साउंड का जो क्वालिटी है वो तो आप खुद अपना फीडबैक देंगे कमेंट में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो फीडबैक ज़रूर देना यार, ठीक है। एक्चुअली ये ड्राइंग मैंने हॉरिजॉन्टल मोड में कर दी है क्रॉप करके, ताकि आपको समझने में ईजी हो। एक्चुअल में जो ड्राइंग है वो कुछ इस तरह से है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ पहले। ये है, ये दिखाने का रीज़न क्या है, इससे आपको पता चलेगा कि किस एंगल ऑफ प्रोजेक्शन में है, यहाँ से पता चलेगा। क्योंकि अगर क्रॉप करके हम कर देते हैं तो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन का हमें क्लियर नहीं होता है। अब देखिए इसका कौन सा व्यू, ये वाला व्यू है, फ्रंट व्यू है। ये फ्रंट व्यू ही क्यों है ये मैं आपको बताता हूँ थोड़ी देर आगे। और ये इसका टॉप व्यू है, ये इसका सेक्शन व्यू है। टॉप व्यू इसके टॉप में बन रहा है, फ्रंट व्यू के टॉप में टॉप व्यू बन रहा है, ठीक है। जब टॉप व्यू टॉप में और साइड व्यू साइड में ही बनता है तो उस कंडीशन में कौन सा एंगल ऑफ प्रोजेक्शन होता है, फर्स्ट एंगल ऑफ प्रोजेक्शन होता है। एंगल ऑफ प्रोजेक्शन के लिए मैंने जो ऑलरेडी वीडियोस बनाई है, लेकिन अब भी बनाऊंगा, उससे आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। अगर नहीं समझ में आया हो तो जब इस पर आपको एनिमेशन के साथ में समझाऊंगा ना तो आप बहुत बढ़िया समझ पाएंगे, ठीक है। अभी इसमें मैं आपको बताता हूँ कि ये ही व्यू फ्रंट व्यू क्यों है। अब देखिए ये व्यू फ्रंट व्यू इसलिए है कि इस व्यू के रेस्पेक्ट में अदर व्यू दिए होते हैं। जब भी कोई ड्राइंग आपको मिले तो उससे समझ जाना किस तरह से जिस व्यू के रेस्पेक्ट में, जैसे ये मेन व्यू है, इसके टॉप में टॉप व्यू है, इसके साइड में ये इसका सेक्शन व्यू है, इसी के रेस्पेक्ट में सेक्शन व्यू काटा हुआ है, इसी के रेफरेंस से जो अदर व्यू है, जो मेन व्यू होता है वहीं उसका फ्रंट व्यू है। अब आप ये कहेंगे अगर मैं इधर से देखूं तो मेरे लिए तो ये फ्रंट हो जाएगा, ठीक है, आपकी बात सही है, लेकिन ड्राइंग में किस तरह से दिया हुआ था। अब ड्राइंग में ये दे रखा है, ये इसके टॉप में दे रखा है, तो ये टॉप व्यू हुआ, ये इसका सेक्शन व्यू हुआ, ठीक है, तो ये फ्रंट व्यू बचा। इस तरह से हमें पता चलता है कि कौन सा इसका फ्रंट व्यू है, ठीक है। अब मैं इसको हटा के मेन ड्राइंग दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप मैं एक्सप्लेन करूँगा। सबसे पहले बात करें फ्रंट व्यू की। अब ये व्यू फ्रंट व्यू किस साइड से है, इस साइड का व्यू है या फिर इस साइड का व्यू है, ये कैसे पता चलेगा? ये ऐसे पता चलेगा भाई, यहाँ पे आप जो देख लें, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं, ये जो मोटी लाइनें हैं, ये थिक लाइन ब्लैक कलर की, टाइप ऑफ लाइंस की मेरी वीडियो देखिए, उससे आपको पता चलेगा कि कौन सी लाइन का मतलब क्या होता है। फिर भी मैं आपको यहाँ बताता हूँ। जिस व्यू में ये बिल्कुल थिक लाइन दिख रही है ब्लैक कलर की और आउटर बाउंड्री क्लियर विजिबल हो रही है, उसका मतलब ये है कि इस व्यू में हम देख रहे हैं वो जो ये लाइंस हैं वो क्लियर विजिबल है, कोई भी फीचर हिडन नहीं है। जैसे कि आप इधर से देख रहे हैं तो आपको क्या क्या दिखाई देगा, ये आउटर बाउंड्री कंप्लीट और इसकी ये लाइन है, ये किस तरह से है, ये यहाँ पे इस तरह से है। इससे क्लियर हो रहा है कि ये इधर का व्यू है। यहीं पे अगर ये व्यू इधर का होता तो क्या दिखाई देता हमको, ये वाला इसका गोले का लाइन भी दिखाई देती, ये वाली लाइन भी दिखाई देती है ना, जो कि इधर है। और हमें क्या दिखाई देता, और हमें ये जो लाइन आप देख रहे हो उसमें अंतर मिलता है। ये लाइन कुछ अलग तरीके से दिखाई देती, वो किस तरह से दिखाई देती, वो इस तरह से होती डॉटेड। अगर इस साइड का व्यू होता तो ये डॉटेड होती। जब डॉटेड लाइनें होती है इधर से देखते, ये तो आपको पूरा ऐसे कैसे गोल दिखाई देता और साथ में यहाँ पे जो एरिया है ये डॉटेड दिखाई देता है। डॉटेड का मतलब क्या होता है कि ये इस व्यू में हमें नहीं दिख रहा है, ये पीछे की ओर है, ठीक है। ये हिडन लाइंस जो है, हिडन लाइंस हिडन फीचर को शो करती हैं, डॉटेड रहती हैं, उससे हमें पता चल जाता है कि ये फीचर हिडन है या क्लियर विजिबल है, ठीक है। बात करें अब इसके डायमेंशंस की। डायमेंशंस हमें क्या क्या दे रखा है। सबसे पहले देखिए 72 mm, कहाँ से, यहाँ से लेके और यहाँ तक, ये पूरा 72 mm है, ये पूरा, ठीक है। इसकी जो पूरी विड्थ है, कंप्लीट जो चौड़ाई है वो है बहत्तर एम एम। यहाँ पे ये होल देख रहे हो आप, ये वाला होल है, इस होल की जो पोजीशन है इसके बॉटम से लेके यहाँ से और यहाँ तक की जो होल के सेंटर तक की जो डिस्टेंस है वो दे रखी है हमको 60 एम एम, ठीक है। अब आपको ये समझ में आया इसकी विड्थ कितनी है, हाइट कितनी है, दोनों पता चला। हाइट में क्या है, होल की जो पोजीशन है वो आपको पता चला। यहाँ पे देख लिए आर पंद्रह दे रखी है, आर पंद्रह क्या है, ये वाली रेडियस है, ये वाली जो रेडियस है ये है आर पंद्रह की, मतलब डायमीटर कितना हुआ तीस एम एम। यहाँ पे भी दे रखा है तीस एम एम, कहाँ से कहाँ तक की, यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो टोटल विड्थ है ये दे रखी है हमको तीस एम एम। इससे भी पता चल रहा है कि भाई ये तीस एम एम है तो सिंपल सी बात है ये आर पंद्रह ही होगा, ठीक है। आर पंद्रह का डबल कितना हुआ तीस, मतलब डायमीटर तीस है।
और इसमें क्या क्या दे रखा है, टू, टू मीन्स दो जगह पे, डैश आर फिफ्टीन, आर पंद्रह, दो जगह पे आर पंद्रह है भाई, एक तो यहाँ पे और एक यहाँ पे, दोनों साइड में। कौन सी, ये वाली और ये वाली, दो जगह आपको आर पंद्रह दे रखी है। ये जो रेडियस है आर पंद्रह की रेडियस है, ठीक है। और यहाँ पे ये आपको पता चल गया सिक्सटी। इस तरह से इसकी जो डायमेंशन है वो तो लगभग कवर हो गई। एक ये डायमेंशन हमें दे रखी है ten M M. Ten M M क्या है, इसकी मोटाई है भाई, ये जो यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो है टेन एम एम। और ये टेन एम एम क्या दे रखा है, ये है इसकी ये जो विड्थ है टेन एम एम, ये जो स्लोप है इसकी ये विड्थ है टेन एम एम। अब आपसे एक सवाल मैं पूछता हूँ, मुझे ये बताइए, सेक्शन व्यू में हम चलने से पहले आपको एक छोटा सा सवाल पूछता हूँ, अगर आप इसका आंसर जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं जानते हैं तो मतलब आपको अभी तक सेक्शन व्यू प्रॉपरली रीड नहीं करना आया, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं ये वाला एरिया, ये जो जुड़ा हुआ है ये स्लोप वाला, ये अंदर से कैसा है, सॉलिड है या खोखला है, ये हमें कैसे पता चलेगा? जैसे ये कि ये तो हमें दिखाई दे रहा है इधर से, ठीक है, ये पूरा एरिया सॉलिड है। अब इसका जो अंदर का एरिया है, पीछे का हिस्सा है, वो हमें दिखाई नहीं दे रहा, वो कैसा है, वो कैसे पता चलेगा सॉलिड है या अंदर से खोखला है? आपको इसमें देख के पता चल रहा है। अगर पता चल रहा है तो मतलब आपको सेक्शन व्यू अच्छे से देखना आता है, ठीक है। नहीं पता चल रहा तो अब आपको पता चलेगा, मैं क्लियर आपको बताता हूँ। नेक्स्ट टाइम कभी भी आप सेक्शन व्यू देखेंगे तो आपको सारा कुछ इजीली समझ में आ जाएगा भाई, ठीक है। तो अभी आपके इस सवाल का जवाब भी मैं दूंगा, साथ में सेक्शन व्यू भी क्लियर करूंगा। अब ये सेक्शन व्यू काटा किधर से भाई, सेक्शन व्यू होता क्या है, किस तरह से होता है? देखिए ये जो इमेज है मैंने गूगल से रैंडमली उठाई है भाई, इसमें कुछ कमियां हैं, पूरी तरह से दे नहीं रखी। एक्चुअल में जब आपको सेक्शन व्यू देखने को मिलेगा वो किस तरह से रहेगा ड्राइंग में, वो मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से ड्राइंग में शो किया जाता है सेक्शन व्यू। आपने ड्राइंग देखी भी होंगी, अगर नहीं देखी तो आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि किस तरह से सेक्शन व्यू शो किया जाता है। इस तरह से सेक्शन व्यू दिखाते हैं भाई, जिससे क्लियर हो जाता है कि हाँ ये सेक्शन व्यू है। कैसे, एक लाइन रहेगी सेक्शन लाइन, सेक्शन लाइन इससे थोड़ी अलग रहती है भाई, ये मैंने डॉटेड कर दिया है। सेक्शन लाइन किस तरह की होती है वो आपको मैं अदर वीडियोस में भी बता दूंगा। उसके क्या है कि किनारे थोड़े मोटे मिलेंगे, यहाँ से जो उसके एंड मिलेंगे सेक्शन व्यू के, सेक्शन लाइन के ऐसे मिलेंगे, किनारों से मोटी मिलेगी आपको।
और ये जो मिलेगा इस तरह से मिलेगा, डैश, ये डैश लंबा, फिर गैप छोटा, फिर डैश, फिर गैप छोटा, फिर डैश, इस तरह की होती है सेक्शन लाइन। ये डैश बड़ा होता है इनका, ये गैप छोटा सा होता है, ठीक है। ये सारे डैश बराबर होते हैं, गैप आपस। तो इस तरह से सेक्शन लाइन होती है और उसको नेम दिया होता है, जैसे ये दे रखा है सेक्शन ए ए और इसमें ये एरो दिया होता है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है भाइयों, इसका मतलब होता है कि अगर, इसका मतलब होता है कि अगर मैं आरी लेकर, एक आरी ली मैंने, इस पार्ट को यहाँ से इसके दो टुकड़े करता हूँ, बिल्कुल बीचों बीच से इसके दो टुकड़े करता हूँ, दो अलग-अलग टुकड़े निकलेंगे। उन दोनों टुकड़ों में से मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ये एरो बोल रहा है भाई कि आपको इसके दो टुकड़े हुए तो इधर वाला टुकड़ा है ना, इसको तो उठा के फेंक दो साइड, बचा ये टुकड़ा, इसको देखना है, इस एरो से हमें क्लियर हुआ। इस टुकड़े को देखना है, इधर से आप जब इस टुकड़े को देख रहे हो तो कैसा दिखेगा, वो ऐसा दिखेगा। कैसे पता चला, इधर से जब आप देख रहे हो तो आप इधर का देख रहे हो, इसको पकड़ के घुमा के और ऐसे रख दिया, ठीक है, इसको ऐसे रख दिया, यहाँ साइड में पता चल रहा है, देखो सेम वैसे ही दिखाई देगा। आप साइड से जब देखेंगे तो ये बाउंड्री रही, ये अपना स्लोप रहा और ये वाला एरिया ये रहा। इससे पता चलता है कि हाँ ये सेक्शन व्यू ही है, कहाँ से कटा है, किस तरह से है ये काटने में। अब सेक्शन व्यू में किस तरह से भाई पता चलेगा कि कहाँ पे क्या है, वो चीज़ भी आपको बताता हूँ। ये तो आपको पता चल गया सेक्शन कटा कहाँ से है। अब ये सेक्शन व्यू ही है, ये किस तरह से, जब भी आपको ये तिरछी लाइनें दिख जाएं, तिरछी लाइनें देखते ही ये आप समझ जाओगे ये सेक्शन व्यू है, ठीक है। इन जो ये तिरछी लाइनें हैं, इन तिरछी लाइनों को बोलते हैं हैचिंग, ठीक है। ये तिरछी लाइनों को बोलते हैं हैचिंग। जहां भी तिरछी लाइन दिख जाए समझ जाओ ये सेक्शन व्यू दिखा रखा है भाई। थोड़ा बहुत जहाँ पे भी सेक्शन व्यू कई तरह के होते हैं, पार्शियली सेक्शन होते हैं, इस तरह का सेक्शन होता है, हर तरह के सेक्शन व्यू होते हैं। टाइप ऑफ सेक्शन व्यू भी मैं आगे आपको डिटेल में बताऊंगा। तो भाई हैचिंग देख के आपको पता चला कि हाँ भाई ये सेक्शन व्यू है, कहाँ से कट किया वो अभी आपको मैंने बताया। सेक्शन का प्रॉपरली आपको नेम मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, ठीक है जी। अब इसमें ध्यान रखने योग्य जो बात है वो ये है, जो आरी लेके हमने कट की, जहाँ पे मटेरियल मिलता है, जहाँ पे आरी कट कर, जैसे यहाँ से यहाँ तक काटा तो क्या है मटेरियल मिलेगा, यहाँ से यहाँ तक इस होल तक जब आएंगे तो आरी को मटेरियल मिलेगा। जैसे ही इस होल के होल वाले एरिया में आएंगे, यहाँ पे मटेरियल आरी को नहीं मिलेगा, हवा में चलेगी, क्योंकि यहाँ तो ऑलरेडी छेद हो रखा है, ठीक है।
और जहाँ पे मटेरियल टच नहीं होता है वहाँ पे फिर आपको ऐसे ब्लैंक मिल जाएगा। जैसे ये होल वाला एरिया है, ये प्योर वाइट है भाई, मतलब इससे क्या पता चला कि यहाँ पे भाई सेक्शन लाइन इसको टच करके नहीं जा रही है, मतलब ये होलो एरिया है, इससे पता चल रहा है यहाँ पे होल है, ठीक है। ये फिर आगे आगे हम देखिए यहाँ पे फिर मटेरियल मिलने लगा। जहाँ जहाँ सेक्शन लाइन कट करके जा रही है, जहाँ जहाँ मटेरियल है वहाँ पे मिलेगी आपको हैचिंग, और जहाँ जो एरिया होलो है, खोखला है, वहाँ पे आपको हैचिंग नहीं मिलेगी, इस तरह का ब्लैंक मिलेगा। अब देखिए प्योर वाइट है, इससे क्या पता चला, जब इसके बीचों बीच से आरी कट के गई तो ये जो इतना हिस्सा है ये अंदर से खोखला है भाई। अगर मटेरियल होता तो क्या होता, यहाँ पे भी आपको हैचिंग मिलती, लेकिन ये तो अंदर से खोखला है तो इस तरह से आपको शो किया हुआ है। तो ऐसे हमें पता चल गया कि भाई ये अंदर से खोखला है, किस तरह का है, सेक्शन व्यू का भी आपको पता चला। ओके, सेक्शन व्यू में यही सबसे मेन बात है कि किस तरह से व्यू को देखना है, हैचिंग कहाँ पे है, कहाँ मटेरियल है, कहाँ होलो है, ठीक है। नेक्स्ट टाइम मेरे ख्याल से आपको सेक्शन व्यू देखने में कोई प्रॉब्लम होगी नहीं। अब बात करें इसकी डायमेंशंस की, क्या-क्या हमें दे रखा है। डायमेंशंस देखिए, यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो है thirty five M M, okay. यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो तेरह एम एम है, कहाँ से कहाँ तक की इसकी जो विड्थ है ये विड्थ तेरह एम एम दे रखी है। और हमें क्या क्या डिटेल दे रखी है भाई, और हमें दे रखा है ये तीस एम एम, साथ में क्या है फाइव। इस फाइव के बारे में मैंने ऑलरेडी बता दिया, ये जो सिंबल है ये फाइव का सिंबल है। ये किस लिए ड्राइंग में यूज करते हैं, ये शो करता है डायामीटर। जहां पे भी व्यास की बात करें, जहां पे ये फाइव मिल जाए वहां पे आप समझ जाओ कि ये डायमीटर की बात कर रहा है, व्यास की बात कर रहा है। मतलब ये जो पार्ट है, जो एरिया है वो कैसा होगा, या तो सिलेंड्रिकल होगा या फिर सर्कुलर होगा, ठीक है, या तो सिलेंड्रिकल होगा या फिर सर्कुलर होगा। बहुत सारी ड्राइंग में ये चीज़ भी आपको कंफ्यूज करेगी। जैसे कि यहाँ पे देखिए, देखने में तो ये एरिया कैसा रेक्टेंगुलर लग रहा, आयताकार लग रहा है देखने में नॉर्मली। अब यहाँ से ये डायमीटर, डायमीटर है, ये कैसे पता चला, फाई की वजह से। अगर मैं एक यहाँ पे बनाता हूँ सेम ऐसा ही रेक्टेंगल और उसकी डायमेंशन इस तरह से देता हूँ जैसे ये है, और मैं उसको लिख दूँ यहाँ पे तीस, तो मतलब ये क्या हुआ, ये यहाँ से लेके यहाँ तक की जो लेंथ है वो तीस है। और यहीं पे अगर मैं इसके लगा दूँ डाया तीस, तो ये क्या हो जाएगा, ये फिर आयताकार नहीं, ये सिलेंड्रिकल हो जाएगा। मतलब फिर ये ऐसा पार्ट है भाई, इसको ऐसे घुमाओगे तो इस तरह का दिखाई देगा, ठीक है। अब आपको क्लियर हुआ कि फाइव को जहां पे भी फाइव दिखे समझ जाना कि बात कर रहा है किसकी, डायमीटर की।
यहाँ पे देखिए डाया बारह, ये जो होल है ये बारह एम एम का है, इसके बीच में इसकी ये सेंटर लाइन है, ठीक है जी। और यहाँ पे ये देख रहे हो इसका जो एंगल बन रहा है इस फेस के साथ में, ये जो एंगल बन रहा है वो है सिक्सटी डिग्री। कौन सा? ये जो एंगल बन रहा है ना भाई, ये वाला, ये सिक्सटी डिग्री है, ठीक है। एक ये चीज़ देखिए, इस व्यू में तो ढंग से आपको पता नहीं चल रहा, लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो पता चलेगा। इसकी थिकनेस तो हमें दे रखी है दस एम एम, कहाँ दे रखी है? यहाँ पे दे रखी है दस एम एम, ठीक है। अब ये देखिए, ये पाँच एम एम हाइट पे एक स्टेप कटा हुआ है, यहाँ पे ये पाँच एम एम दे रखी है, पाँच एम एम हाइट पे एक स्टेप कटा हुआ कहाँ पे? ये रहा, यहाँ से यहाँ तक की जो हाइट है पाँच एम एम, कितनी गहराई में? पाँच एम एम डेप्थ। यहाँ से देखिए ये डेप्थ दे रखी है, पाँच एम एम डेप्थ में एक स्टेप कटा हुआ है यहाँ से, ये वाला। आप थ्री डी मॉडल देखेंगे तो यहाँ से हल्का सा विजिबल हो रहा है, मतलब यहाँ से इसकी जो लेंथ है वो कितनी है, पाँच एम एम, ये लेंथ है, ये पाँच एम एम है, ठीक है, ये वाली। और ये जो स्टेप है वो यहाँ से पाँच एम एम ऊपर से शुरू है, ठीक है। आपको ये भी पता चला कि ये स्टेप कैसा है। तो सेक्शन व्यू आपको क्लियर हो गया होगा, कौन कौन सी डायमेंशन कैसे कैसे दे रखी है, ठीक है। आगे चलते हैं टॉप व्यू में। टॉप व्यू कैसे दे रखा है भाई? अब मैं इसको यहाँ से देखता हूँ ऊपर से क्या क्या दिखेगा। ये आउटर बाउंड्री ये रही भाई, ये दोनों होल, और ये जो है ये स्लोप किस तरह से दिखेगा, ये जो दोनों लाइनें हैं हम टॉप से दिखेंगे देखेंगे तो ये इस तरह हो जाएंगी भाई, पूरी की पूरी ऐसे दिखाई देगी जब हम टॉप से देखेंगे, क्योंकि टू डी में तो फिर वही होगा ना भाई, थ्री डी में तो हमें क्लियर पता चल रहा है ये स्लोप है, वहीं आप टॉप में हो जाएंगे तो ये बिल्कुल स्ट्रेट आपको ऐसे दिखाई देगा, ठीक है। दोनों लाइन हो गई। अब देखिए ये वाली लाइन किसकी है भाई, ये दोनों लाइन आप देख रहे हो, ये दोनों लाइन इसी स्टेप की है, इस वाले की। ये यहाँ से यहाँ तक जो दिख रहा है ये वाला एरिया किसका है, ये वाला एरिया इसका है, इसका एरिया ये, इसकी ये लास्ट बाउंड्री, ये लास्ट बाउंड्री और ये और ये, ऐसे करके ये रेक्टेंगल बन रहा है ये वाला, ठीक है, वो वाला। और उसके बाहर मतलब ये जो हिस्सा है इसके नीचे का हिस्सा है ये तो दिखेगा नहीं क्योंकि इसके पीछे छुप गया, और इसके अलावा जो दिख रहा है बाहर की साइड वो ये रहे, ये स्टेप की लाइन है, ठीक है, ठीक है जी। आपको ये क्लियर हो गया स्टेप का, ये पता चल गया क्या है। अब एक और चीज़ आपको कंफ्यूज करने वाली है वो ये, ये लाइन कहाँ से आ गई भाई? ये जो लाइन है ना, ये, ये वाली लाइन है भाई आर पंद्रह, ये जो एक्स्ट्रा लाइन है इतनी तो यहाँ पे दिख ही रही है, ये वाली, ये तो इसकी है, इसके साथ की, ठीक है। और इसके एक्स्ट्रा जो बाहर ये निकली हुई है, ये आर पंद्रह वाली लाइन है, ऊपर से हम देखेंगे तो ये स्ट्रेट दिखेगी, साइड में देखेंगे तो हमें रेडियस दिखाई देती है कि हाँ ये ऐसी रेडियस है, ठीक है। तो इसलिए कहीं कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, सारा कुछ क्लियरली विजिबल हो रहा है। थ्री डी मॉडल के साथ में समझना बहुत आसान हो जाता है, इसीलिए मैं ये थ्री डी मॉडल यूज कर रहा हूँ। बात करें अब डायमेंशंस की, यहाँ डायमेंशंस क्या दे रखी है भाई, ये होल, ये होल, इसके लिए क्या बोल रहे हैं, टू, दो डैश डाया बारह, दो है भाई, हाँ जी दो है, डाया व्यास बारह एम एम, दो होल दोनों का जो डायमीटर है वो कितना है, बारह एम एम है, ठीक है जी, क्लियर है। यहाँ पे ये एरो दे रखा है आपको इस तरह से करके कि भाई दोनों का बारह एम एम है, ओके। अब क्या दे रखा है, इस होल का सेंटर, ये इसकी सेंटर लाइन है, इस होल का सेंटर, ये इसकी सेंटर लाइन है, सेंटर टू सेंटर जो डिस्टेंस है वो है फोर्टी एट एम एम, ठीक है। इस होल के सेंटर से उस होल के सेंटर तक की डिस्टेंस कितनी हुई, फोर्टी एट एम एम, ठीक है जी। अब इस होल की पोजीशन की बात करें, यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है, इस होल का जो सेंटर है, इन होल का, दोनों होल का जो सेंटर है, अगर उसकी बात करें यहाँ से ये जो डिस्टेंस है इसके सेंटर तक की, वो कितनी है, तेईस एम एम। होल की पोजीशन हमें याद दे रखा है। तो इस तरह से इस ड्राइंग के सारे डायमेंशन सब कुछ आपको क्लियर हो गया। मेरे ख्याल से ये ड्राइंग आपको समझ में आई होगी। अगर अभी भी कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, वहां पे जाके आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, बता सकते हैं, आपकी जो भी क्यूरीज है आप मुझे वहां से पूछ सकते हैं। इंस्टा पे आप मुझे फॉलो करके वहां पे आप पूछ सकते हैं, जहां पे आप चाहें आपके डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। और दोस्तों ये वीडियो कैसा था इसका फीडबैक ज़रूर देना मुझे, ताकि पता चले हम और क्या इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, वो हमें बताइएगा, ठीक है।